प्रवासी मजदुरों की टोलिया इतनी कड़कडाती धूप में ट्रकों में भर भर के अपने गाओं की और निकल पड़ा है। उनको ये सब देखा नहीं जाता। बड़े खुशी की बात है कि इन मजदुरों की साहिता के लिए देजभर के अमड ग्लोबल टीम के कारेकरता हाइवे पर उतर आये है। भूपाल में भी लगातार आचारे धिरजानन दवदुची एवं अमड ग्लोबल के अन्य कारकरताओ द्वारा प्रवासी मजदुरों के लिए भोजन वित्रित का कारेक चल दी रहा है। हबीब गंज और भूपाल रेलवे स्टेशन पर दिली, मुंबई और चैनने से आ रही ट्रेनों में यात्रा कर रहे हैं प्रवासीों के लिए प्रती दिल 500 भूजन के पैकेट्स के तृत किये जाते हैं। मध्यप्रदेश की सिंगरोली में भी पिछने साथ दिनों से लगाता हाईवे पर पैदल और ट्रकों में अपने घरों को वापिस लोट रहे प्रवासी मजदुरों को भोजन कराया जा रहा है। तथा उनके जरुरत की वस्कुए जैसे चपपल, गमचा और रास्ते के लिए भूजन पैकेट्स और पानी वोटर भी प्रदान किये जा रहा है। यह फोटोस है उडिसा के गंजम जिले की जहां आचारे निर्भयान अंदव दूजी अमट ग्लोबल के अन्य कारे करताओं के साथ लांजी पली बाइपास एवं गोलन थला पुलिस स्टेशन के पास प्रवासी मजदुरों को भोजन वित्रन का कारे किया जा रहा है। और पैजर यात्र कर रहे हैं प्रवासियों को वाहन की सुविधा भी प्रधान की जा रही है। उधर पटना के मीठापूर बस स्टेंट पर अमट ग्लोबल की पोस्टर पार के काईदवारा प्रवासी मजदुरों को भोजन वित्रन का कारे किया जा रहा है। यह कारे आचार प्रवेशा नंदवदु जी के देख रेक में हो रहा है। भबुवा भुक्ती के महुनिया से श्री अकलेश जी एवं उनका परिवार भी प्रवासी मजदुरों के लिए बिर्यानी बिनवाकर उसके पैकेट्स एवं बिस्कूट और पानी पौच भी पित्रत किया जा रहा है। भी ट्रकों में अपने घर लोटरे प्रवासी को फ़ल एवं भोजन दितन का कारी चली रहा है। बिनांक 19 मई 2020 को आनन्दमार्ग उनिवर्सल रिलीफ्टिंग ग्लोबल प्रयागराच के अचारे संजीवानन अबदूत एवं अन्य सदस्यगन प्रयागराच के अलोपी बाग जूसी पुल सरदार पटेल संस्थान अस्पताल के पास बसों और ट्रकों में दूर दरा से आ आनन्दमार्ग उनिवर्सल रिलीफ्टिंग ग्लोबल हजारी पाक के और से दिनांग 19 मई 2020 को राज मार्ग पर विबन निराज पुने, कॉलकता, ओरिसा से विबन निराज की और जा रहे है राहगीरों के बीच सिराहत सामगरी का वित्रन किया गया जिसमें सैक्डों लोग लाभन वित हुए लोगडाउन 4.0 में भी कोरोना की जंग में अमर्ड का बैलर लेकर भूजन पैकेट्स को अस्तर बनाकर श्री सुनिल आनजी जरतमन्दों के लिए स्वयम एक सरकार का प्रतिरूप बने हुए 56 दिनों से लगातर इन जरतमन्द प्रवासियों की सेवा में लगे श्री सुनिल आनजी ने ये बता ही दिया कि सरकार यदी ऐसे ही इनकी आफशक्ताओं को पूर्ण करते रहे तो इन्हें वापस गाउ जाने की नौबत ही ना है उनकी कारणामे ही कहते हैं कि प्रोध दर्वाजे पर आकर दस्तक दे रहा है दर्वाजा खोली तो सही सामने स्वेर नारायन खड़े नजर आएंगे उनकी सेवा करके देखी तो सही